Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल Timeless है। सो लेट्स सी, हमारे पास है टू ऑफ सोर्ड्स, कंफ्यूजन। आपके पर्सन इनडिसाइसिव हैं, द फूल, एक्शन के बारे में या नेक्स्ट उन्होंने क्या करना है मे बी इस बारे में वो बहुत ज़्यादा इनडिसाइसिव हैं और वो ये सोच रहे हैं कि यहाँ पर कोई रिस्क है। Two of pentacles, two two किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। फाइव ऑफ सोर्ड्स, बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट है उनकी एनर्जी में। Four of wands, but this is the thing कि वो आपके साथ बहुत ज़्यादा फुलफिलमेंट महसूस करते हैं। दे रियली फील कि ये कनेक्शन उनको बहुत फुलफिल करता है। द हेरोफेंट, ओके, सो आपके पर्सन को कमिटमेंट का डर है। Seven of pentacles, they do want to invest in this though I feel. Six of pentacles and then we have the magician. So आप हैं ये मैजिशियन जो मैनिफेस्ट कर सकते हैं। एंड आई डू फील कि आपके पर्सन के अंदर बहुत पोटेंशियल है, लेकिन वो अपने आप को बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं। फियर ऑफ कमिटमेंट है या उनको ऐसा लगता है कि वो एक अच्छी वाइफ या एक अच्छे हस्बैंड वो नहीं बन सकते हैं, उनको ऐसा लगता है। सो, ये उनका एक लिमिटिंग बिलीफ हो सकता है। बट आई रियली फील कि इनके अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, ये इंसान बहुत केपेबल हैं और ये इंसान एक अच्छे जीवन साथी बन सकते हैं। The fact that they are thinking कि मे बी मैं नहीं अच्छा पार्टनर हो सकूँगा या हो सकूँगी, ये हमें बता रहा है कि ये इंसान एक अच्छे पार्टनर बन सकते हैं, पोटेंशियल है। क्या मैं उसको खुश रख सकूँगा या नहीं, खुश रख सकूँगी या नहीं, क्या मैं ये ज़िम्मेदारी लेने के लिए रेडी हूँ या नहीं। सो ये इंसान काफ़ी ज़्यादा डरते हैं, ये क्वेश्चंस हैं। सो आई रियली फील कि आजकल आपके पर्सन बहुत ज़्यादा कमिटमेंट के बारे में, शादी के बारे में सोच रहे हैं विद दिस हेरोफेंट एनर्जी। और यही वजह है कि वो बहुत ज़्यादा अपने आप से क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या मैं इसके लिए रेडी हूँ या नहीं, इसमें रिस्क है, this is something new, this is something you know कि आई डोंट नो कैसे चलेगा, am I ready for this, इस तरह के क्वेश्चंस हैं उनके जहन में। But they do want to do this I feel, वो क्योंकि बहुत पॉजिटिव एनर्जी भी है आगे, वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं, वो चलना चाहते हैं आपके साथ और वो आपसे शादी करना चाहते हैं। ये इंसान आपको प्रपोज़ करना चाहते हैं। यहाँ पे टॉरस है, जेमिनाई है, सेजिटेरियस है, एक्वेरियस है, um, ये स्टार साइंस हैं यहाँ पर। जेमिनाई मैंने बोला या नहीं? सो यस, जेमिनाई भी है। सो आई रियली फील कि ये इंसान आजकल बहुत हैवीली सोच रहे हैं सेटल होने के बारे में, शादी के बारे में, और डिसाइड करना चाहते हैं। With this two of swords finally वो डिसाइड करना चाहते हैं।
और बहुत डिले ऑब्वियसली वो अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा डिले कर चुके हैं अपने इस फैसले को, बहुत ज़्यादा डिलेज रहे हैं इसमें with the two of pentacles. But I feel कि अब फाइनली उनका माइंड उनसे ही कह रहा है कि अब फ़ैसला कर लो, अब और ज़्यादा डिले मत करो क्योंकि चीज़ें ख़राब हो जाएंगी। अब और जितना भी डिले होगा फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगी, चीज़ें ख़राब होंगी। इसलिए नाउ इज़ द टाइम कि आप ये वाला decision low, just do it, just go for it. उनकी हायर सेल्फ उनसे ये कह रही है कि जस्ट डू इट। आप अब एक दूसरे को जान गए हो, इतना टाइम हो चुका है, अब आप और क्या आपने जानना है इस कनेक्शन के बारे में। So just go for it. उनके स्पिरिट गाइड्स उनसे ही कह रहे हैं, उनकी इंटुइशन उनसे ही कह रही है कि just do it. So I really feel के थोड़ी एक्साइटमेंट की वजह से भी नर्वसनेस है उनके अंदर कि मैं क्या करूं, राइट। सो ये जो एक कन्फ्लिक्ट उनके जहन में नज़र आ रहा है, it's a positive conflict I feel. और मुझे ऐसा लगता है कि at the end of the day ये इंसान एक अच्छा फ़ैसला करेंगे। मुझे तो लग रहा है ये इंसान आपको बहुत जल्दी प्रपोज़ करेंगे। जिन लोगों की शादी ऑलरेडी हुई हुई है, आप लोगों का कनेक्शन अच्छा हो जाएगा। जो भी आप चाह रहे थे इस कनेक्शन में हो जाए वो हो जाएगा। मे बी वो रेडी नहीं थे बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए, या वो रेडी नहीं थे कि आप दोनों के बच्चे हों। सो फाइनली वो माँ बनने के लिए या बाप बनने के लिए रेडी हैं, अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं और वो सोच रहे हैं कि yes I want this, I want kids. So ये कुछ लोगों के लिए बड़ा स्पेसिफिक मैसेज आया है, सबके लिए नहीं था obviously. So I really feel कि ये इंसान बड़े सीरियसली सोच रहे हैं इस कनेक्शन के बारे में, आपके बारे में। And this is nice actually, बड़ी पॉजिटिव और बड़ी सीरियस एनर्जी है। सो ये आप लोगों की quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.